Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपने kitkengarden में fresh chemical free organic tomato कैसे ग्रो कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ सब कुछ शेयर करूंगी, इसके पौधे हमें बीजों से कैसे तैयार करने हैं, इनकी हमें क्या केयर करनी है, कब कब कौन-कौन से फर्टिलाइज़र डालने हैं और अगर पेस्ट अटैक हो जाता है तो कैसे हमें अपने पौधे को बचाना है। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। तो वैसे तो टमाटर साल भर कभी भी ग्रो किया जा सकता है, लेकिन अभी अक्टूबर के महीने में जब हम टमाटर ग्रो करते हैं तो सबसे अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, सबसे ज़्यादा सक्सेसफुली ग्रो होते हैं और बहुत अच्छे टमाटर लगते हैं। तो अभी आप टमाटर ज़रूर ग्रो करिए। टमाटर लगाने के लिए सबसे पहले इसकी पौध तैयार करनी पड़ती है। तो या तो आप इसकी पौध बीजों से घर पर तैयार कर सकते हैं या फिर आप नर्सरी से तैयार पौध ला सकते हैं। अगर आप घर पर पौध तैयार करना चाहते हैं तो मार्केट से इसके बीज परचेज़ कर लीजिए और आप हाइब्रिड सीड्स लेकर आइए, इसमें ज़्यादा मात्रा में और जल्दी टमाटर लगते हैं। और अगर आप बीज नहीं लाना चाहते तो आप घर के टमाटर से भी पौधे तैयार कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। और मैं भी ज़्यादातर घर के टमाटरों से ही पौधे तैयार करती हूँ। और अभी जो आप मेरे गार्डन में टमाटर देख रहे हैं, ये मैं नर्सरी से पौधे लेकर के आई थी। और आप मेरे चैनल पर मेरी पिछले साल की वीडियो देखिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी care tips of tomato. उसमें आप देखिएगा मैंने घर पर बीजों से पौधे तैयार किए थे और कितने अच्छे टमाटर लगे हैं। और मैं अभी भी पौधे तैयार कर रही हूँ और अभी उसके बाद मैं अभी जब मेरी पौध तैयार हो जाएगी तो मैं उन्हें लगाने वाली हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने फ्रेश टमाटो से बीज ले लिए हैं और आप इसका पल्प सहित आप इसके बीज ले लीजिए और कोई आपको धोने की ज़रूरत नहीं है, बीजों को सुखाने की ज़रूरत नहीं है। बस डायरेक्ट आप मिट्टी में इस तरह से बिखेर करके डाल दीजिए। और अगर आप पैकेट वाले सीड्स लेते हैं तो उन्हें भी आप इसी तरह से बीजों को बिखेर दीजिए मिट्टी के ऊपर। और जिस मिट्टी में आप लगा रहे हैं वो मिट्टी थोड़ी हल्की होनी चाहिए और इसमें आप थोड़ी सी गोबर की खाद भी मिला सकते हैं। और बीजों को अच्छी तरह से फैला करके ऊपर से आपको आधा इंच मिट्टी से आपको बीजों को कवर करना है अच्छी तरह से। और उसके बाद आप इसमें ऊपर से एक बार अच्छे से वाटरिंग कर देंगे और सात आठ दिनों में इसकी पौध निकलने लगती है। ये देखिए, आठ दिन बाद सारे बीज हमारे अब धीरे-धीरे जर्मिनेट होने लगे हैं। देखिए, फिफ्टी परसेंट बीज हमारे बाहर निकल गए हैं और थोड़े से बीज बचे हुए हैं और वो भी अब दो चार दिनों में बाहर आ जाएंगे। और पूरी पौध तैयार होने में लगभग पच्चीस दिन का टाइम लग जाता है। टमाटर के लिए आप जो मिट्टी तैयार करेंगे उसमें करीब फोर्टी परसेंट गोबर की खाद मिला करके अच्छी हल्की मिट्टी तैयार कीजिए। जितनी मिट्टी मिट्टी हल्की होगी, पौधे की जड़ें उतनी ज़्यादा फैलेंगी और उतना ज़्यादा हमारा पौधा हेल्दी बनेगा और पौधे का साइज़ अच्छा होगा। और देखिए, करीब पच्चीस से एक महीने में हमारी इतनी बड़ी-बड़ी पौध तैयार हो जाती हैं और उन्हें हम एक-एक अलग-अलग निकाल लेंगे और इन्हें हम गमलों में शिफ्ट कर लेंगे। अगर हमारा बारह इंच का गमला है तो बारह इंच के गमले में आप दो से तीन पौधे लगाइए, उससे ज़्यादा पौधे मत लगाइए। नौ इंच का, दस इंच का गमला है तो आप एक एक पौधा लगाइए और अच्छी तरह से पौधे को मिट्टी के अंदर दबा करके थोड़ा ज़्यादा हमें उसका स्टेम दबाना है और हमें अच्छे से इसमें पानी दे देना है। पौधा लगाने के एक महीने बाद तक हमें इसमें किसी भी तरह का कोई खाद डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने मिट्टी में गोबर की खाद मिलाई थी और उसके बाद हमें इसमें हर 25 से 30 दिन में एक बार आपको इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डालना है और एक बार आपको इसमें गोबर की खाद या वर्मी कॉम्पोस्ट डालना है। तो मिट्टी की खाद डालने से पहले मिट्टी की जो ऊपरी लेयर की आप हल्की हल्की ऊपर से गुड़ाई करें, बहुत ज़्यादा गहरी गुड़ाई नहीं करनी है, नहीं तो पौधे की जड़ें डिस्टर्ब हो जाएंगी। और उसके बाद हमें हमें इसमें दो दो मुट्ठी गोबर की खाद डाल देनी है। गोबर खाद नहीं है तो आप वर्मी कॉम्पोस्ट या किचन वेस्ट की कॉम्पोस्ट भी डाल सकते हैं, जो भी आपको अवेलेबल हो वो आप खाद डालिए, लेकिन एक महीने के बाद आप इसमें फर्टिलाइज़र ज़रूर डालिए। और गोबर खाद डालने के बाद फिर उसके 25 दिन के बाद आप एक बार इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डालिए। और देखिए मैं ये सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र डाल रही हूँ और ये बहुत ही अच्छा काम करता है और विंटर्स में तो इसके शानदार रिजल्ट से आप इसे ज़रूर यूज़ करिए अपने kitchengarden में। कुछ ही समय बाद टमाटर के प्लांट्स पर फ्लावरिंग शुरू हो जाती है और टमाटर के फूल बाईसेक्सुअल होते हैं। इसमें एक ही फूल पर मेल और फीमेल पार्ट होते हैं, तो इसमें पॉलिनेशन का प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आता है। हवा की वजह से या इंसेक्ट्स की वजह से, तितलियों की वजह से पॉलिनेशन बहुत इजीली हो जाता है। लेकिन अगर फिर भी प्रॉब्लम है आपके गार्डन में, अगर बीज वगैरह नहीं आते या फिर थोड़ा सा आपके जो पौधे लगे हुए हैं हवा वगैरह हवा नहीं आती, थोड़ा कॉम्पैक्ट जगह पे लगे हुए हैं, तो आप इस तरह से हाथों से हल्का सा शेक करके फ्लावर्स को हैंड पॉलिनेशन कर सकते हैं। प्लांट्स जब बड़े होने लगते हैं तो इसका नीचे से चार से पाँच इंच तक का स्टेम हमें बिल्कुल क्लीन रखना है। इसकी लीव्स हमें वहाँ तक हटा देनी है ताकि वो मिट्टी के संपर्क में ना आए और कोई बीमारी ना लगे। और इसकी जो चार पाँच इंच तक की हमें ब्रांचेस हटा देनी है, क्योंकि ये ब्रांचेस सकर्स होती हैं। इसमें अगर फ्रूट लगता भी है तो बहुत छोटे साइज़ का लगता है या नहीं लगता, तो हमें नीचे से चार पाँच इंच तक इसका स्टेम बिल्कुल क्लीन रखना है। टमाटर के पौधे के स्टेम काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, थोड़े से बड़े होने पर और फ्रूट लगने पर फ्रूट के वेट से पौधे गिरने लगते हैं, तो हमें इसमें सपोर्ट लगाना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से आप स्टिक्स की मदद से इसमें सपोर्ट लगा करके और इसे रस्से की हेल्प से इसे आप अच्छी तरह से बांध दीजिए ताकि हवा से या फ्रूट के वेट से आपका पौधा झुक करके टूटे ना। देखिए मैंने अपने गार्डन में सारे पौधों में इसी तरह से ये रॉड लगा करके और पौधों को इससे बांध दिया है, जिससे ये बिल्कुल स्ट्रेट खड़े हैं।
जब पौधा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है और उसमें बहुत सारी लीव्स आ जाती हैं तो उसकी कुछ बड़ी बड़ी लीव्स हमें हटा देनी चाहिए और जो लीव्स थोड़ी थोड़ी ब्राउन हो रही हैं उन्हें भी हमें हटा देना चाहिए ताकि पौधे की एनर्जी इन लीव्स को रखने में ना लगे और पौधा जो है हम अपना न्यूट्रिशन फ्रूट बनाने में लगाए। इसलिए हमें जो इसकी एक्स्ट्रा लीव्स हैं बहुत ज़्यादा हैं तो उन्हें हमें हटा देना चाहिए और जो ब्राउन हो रही हैं उन्हें भी हमें नीचे से थोड़ा थोड़ा मतलब क्लीन कर देना चाहिए। देखिए इस प्लांट में जो ये थोड़ी थोड़ी लीव्स ख़राब हो रही हैं इन्हें मैं हटा दूँगी जिससे कि पौधे की एनर्जी इन लीव्स को रखने में नहीं लगेगी। तो अब देखते हैं टमाटर में कौन कौन से प्रॉब्लम्स आती हैं। तो इसमें दो मेन प्रॉब्लम आती है। एक तो जो बीमारी होती है जिसमें पत्तियाँ बिल्कुल श्रिंक हो जाती हैं, इस तरह से सिकुड़ जाती हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, जब हमें शुरुआत में ही इस तरह के पत्तियाँ दिखने लगती हैं तो उसी समय हमें उन पत्तियों को तोड़ करके हटा देना है। ये वायरस का अटैक होता है। देखिए इस तरह से आपको सिकुड़ी हुई पत्तियाँ नज़र आएँगी तो उन्हें आप उसी समय तुरंत हटा दीजिए। और अगर बहुत ज़्यादा पौधा इन्फेक्टेड हो गया है, अगर कोई प्लांट पूरा मतलब पौधा आ, सारा ही पौधा सिकुड़ गया है तो आप तुरंत उस पौधे को निकाल करके फेंक दीजिए जिससे कि दूसरे पौधों पर ये ना फैले। और देखिए मेरे इस प्लांट में मुझे सिर्फ दो चार पत्तियाँ ही दिखाई दे रही हैं तो इन्हें मैं इसी समय तोड़ करके हटा दूँगी। और इसके अलावा जो एक दूसरी प्रॉब्लम है वो है मिली बग्स की। टमाटर के पौधों में मिली बग्स लगी जाता है तो जब आप शुरुआत में ही उसे देखते हैं तो आप उसे किसी ब्रश की हेल्प से हटा दीजिए या फिर आप अगर वो पार्ट तोड़ करके हटा सकते हैं तो वो हटा दीजिए। और उसके बाद आपको मतलब आपने जब पत्तियाँ हटा दी या फिर आपने मिली बग्स वाला वो जो पार्ट है वो तोड़ करके हटा दिया, उसके बाद पौधा थोड़ा सा आपका क्लीन हो जाएगा। और उसके बाद आप इसमें नीम ऑयल का स्प्रे करिए। और नीम ऑयल सॉल्यूशन बनाने के लिए आपको इस तरह से नीम ऑयल लेना है। एक लीटर पानी में आपको 10 एम एल नीम ऑयल डालना है और चार पाँच बूंद आपको लिक्विड सोप की डालनी है और उसे अच्छी तरह से मिक्स करके आप और अपने सब पौधों पर स्प्रे कर लीजिए। और आप इसे प्रिकॉशनरी तौर पर भी हर 20-25 दिन में आप नीम ऑयल का स्प्रे करेंगे तो आपके टमाटर के पौधों पर किसी तरह की कोई बीमारी नहीं लगेगी। तो इस तरह से इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रख करके आप बहुत इजीली अपने kitchengarden में टमाटर ग्रो कर सकते हैं। और ये मेरे टमाटर अब दो तीन दिनों में हार्वेस्टिंग के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएँगे। तो आप भी इस अक्टूबर में टमाटर अपने गार्डन में ज़रूर लगाइए और अपने हाथों से उगाए हुए फ्रेश ऑर्गेनिक केमिकल फ्री टमाटर का आनंद लीजिए। तो आपको वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगती है और पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.